नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि और आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Ravi पर। फ्रेंड्स, जो हमने एक सीरीज स्टार्ट की थी Computer gk, इसका आज हम दूसरा पार्ट पढ़ने वाले हैं, जिसमें सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट और सेलेक्टेड हैं जो आपकी परीक्षा में सीधे देखने को मिल सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे भी जाकर जरूर देखिएगा। उसमें दोस्तों बेसिक क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो चलिएगा शुरू करते हैं आज की अपनी इस क्लास को। पहला प्रश्न है कि प्रमुख मेमोरी किसके समन्वय से कार्य करती है? तो यह सीपीयू के समन्वय से कार्य करती है। सही आंसर है ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है उसे कहा जाता है, तो इसे कहा जाता है दोस्तों माइक्रोचिप। सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम है, तो कंप्यूटर के द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम दोस्तों आउटपुट कहलाता है। सही आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है, तो इनपुट का आउटपुट में जो रूपांतरण किया जाता है तो वह सीपीयू के द्वारा किया जाता है। पैंतीसवां प्रश्न है, प्रोड्यूस्ड डेटा को कहते हैं, तो इसे प्रोसेस कहते हैं। सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीपीयू का मुख्य घटक है, तो सीपीयू का जो मुख्य घटक होता है तो वह दोस्तों control unit, memory, arithmetic logic unit, तो ये तीनों दोस्तों सीपीयू के मुख्य घटक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर की क्षमता है, तो कंप्यूटर की दोस्तों सीमित क्षमता होती है, मतलब कंप्यूटर जो सोच सकता है या उसमें जो प्रोसेस हो सकती है तो वह लिमिटेड होती है। ठीक है, जबकि मानव मस्तिष्क में दोस्तों अनलिमिटेड सोचने की क्षमता होती है। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर को किस प्रकार की बुद्धि की संज्ञा दी गई है, तो इसे दोस्तों कृत्रिम बुद्धि की संज्ञा दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर की स्मरण शक्ति कंप्यूटर की तुलना में होती है, मनुष्य की स्मरण शक्ति कंप्यूटर की तुलना में होती है, तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए सामान्य। चालीसवां प्रश्न है, मानव मन तथा कंप्यूटर में किसकी गति अधिक है, तो दोस्तों मानव मन की अधिक गति होती है, मतलब जो मानव का मन होता है तो वह कंप्यूटर से ज़्यादा सोच सकता है और फास्ट सोच सकता है। अगला प्रश्न है, ईडीपी क्या है, तो ईडीपी इसे दोस्तों कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग। सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर में सूचना किसे कहा जाता है, तो कंप्यूटर में सूचना कहा जाता है दोस्तों डेटा को। सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए।
तैंतालीसवां प्रश्न है, कंप्यूटर में डेटा किसे कहा जाता है? तो कंप्यूटर में डेटा कहा जाता है दोस्तों चिन्ह व संख्यात्मक सूचना को। ऑप्शन डी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किसके द्वारा किया जाता है? तो इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है सीपीयू के द्वारा। सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी। फ्रेंड्स, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। और आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। पैंतालीसवां प्रश्न है, कंप्यूटर में जाने वाले डेटा को क्या कहते हैं? तो कंप्यूटर में जाने वाले डेटा को दोस्तों इनपुट कहते हैं। राइट आंसर है ऑप्शन बी। छियालीसवां प्रश्न है, डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ क्या है? तो डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ है दोस्तों वाणिज्यिक उपयोग के लिए जानकारी तैयार करना। अगला प्रश्न है, एटीएम क्या होता है? तो एटीएम जिसकी फुल फॉर्म होती है ऑटोमेटेड टेलर मशीन, इसका कार्य होता है बिना स्टाफ के नकदी देना। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर प्रोसेस द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किए जाते हैं। तो ये किए जाते हैं दोस्तों डेटा में। सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डेटा को इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करते हुए प्रोसेस करता है, तो वह करता है दोस्तों प्रोसेसर। सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी। पचासवां प्रश्न है, प्रथम गणना यंत्र है। तो प्रथम गणना यंत्र है दोस्तों एबेकस। सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, पैकमैन नामक प्रसिद्ध कंप्यूटर किस काम के लिए बना था? तो पैकमैन नामक जो प्रसिद्ध कंप्यूटर है तो यह दोस्तों एक खेल के लिए कंप्यूटर बना था। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने प्रथम मैकेनिकल कैलकुलेटर का निर्माण किया था? तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी ब्लेज पास्कल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने पंच कार्ड का प्रारंभ किया? तो पंच कार्ड का जो प्रारंभ किया तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। चौवनवा क्वेश्चन है, कंप्यूटर के बुनियादी संरचना का विकास किया था। तो कंप्यूटर की सर, बुनियादी संरचना का जो विकास किया तो वह दोस्तों चार्ल्स बेबेज के द्वारा किया गया था। सही आंसर है हमारा ऑप्शन सी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। इनमें से कौन सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महंगा कंप्यूटर है? तो दोस्तों सुपर कंप्यूटर। सुपर कंप्यूटर विश्व का सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महंगा कंप्यूटर होता है। छप्पनवा क्वेश्चन है, सामान्य रूप से प्रयुक्त किया जाने वाला कंप्यूटर है। तो सामान्य रूप से जो यूज किया जाने वाला कंप्यूटर होता है तो वह दोस्तों डिजिटल कंप्यूटर होता है। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैरी क्या है? तो कैरी दोस्तों एक सुपर कंप्यूटर है। सही आंसर है ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, मल्टी प्रोग्रामिंग का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर से शुरू हुआ था? मतलब दोस्तों जो वर्तमान में कंप्यूटर हैं, ठीक है, जो अभी भी चलते हैं मल्टी प्रोग्रामिंग, ठीक है, तो वह कंप्यूटरों का जो आविष्कार किया गया तो तीसरी पीढ़ी में किया गया था। सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी। और वर्तमान में कौन सी पीढ़ी के कंप्यूटर यूज किए जाते हैं? तो पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर यूज किए जाते हैं। विश्व का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर कब बना? तो ये बना था दोस्तों 1976 में। सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी। कल हमने पढ़ा था दोस्तों कि कंप्यूटर क्रांति कब आई थी, तो कंप्यूटर क्रांति आई थी 1960 में। और विश्व में पहला कंप्यूटर जो बना था तो वह 1946 में बना था। और सुपर कंप्यूटर कब बना? तो 1976 में बना। तो तीनों क्वेश्चन आपको याद रखना है। भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का क्या नाम है? तो भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का नाम है सिद्धार्थ। सही आंसर रहेगा ऑप्शन वी। ठीक है, जबकि दोस्तों भारत में बना पहला सुपर कंप्यूटर है परम। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, तो ये थे दोस्तों आज के हमारे इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन। I hope आपको पसंद आए होंगे। यही क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम में एग्जाम में पूछे जाने हैं। आप कोई भी एग्जाम उठाकर देख लीजिए उत्तराखंड का, ठीक है, उसमें इसी प्रकार के क्वेश्चन आते हैं और हर एक एग्जाम में दोस्तों पाँच से छः क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। ठीक है, आप अगर जैसे दिल्ली पुलिस या एसएससी जीडी के एग्ज़ाम देते हैं तो दोस्तों आपको उसमें ये सीरीज महत्वपूर्ण योगदान देने वाली है। ठीक है, तो आप इस सीरीज को पूरी ज़रूर देखिएगा। सिर्फ दस मिनट की ये क्लास होती है जिसमें आपको तीस क्वेश्चन कराए जाते हैं। ठीक है, तो आज का आपका होमवर्क रहेगा जिसका आंसर आपको कमेंट करके बताना होगा कि प्रथम गणना यंत्र है। तो चार ऑप्शन दिए हैं, आपको कमेंट करके बताना है कि प्रथम गणना यंत्र कौन सा है। साथ में बताइएगा दोस्तों आज की क्लास आपको कैसी लगी। I hope आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और आप अगर हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ठीक है, तो मिलते हैं दोस्तों अगली क्लास में, तब तक के लिए bye. Thank you so much for watching. जय हिंद।